हे गाइस, आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे टेबल को क्रिएट करना कि टेबल्स को किस तरीके से हम क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जल्दी से फाइल एक क्रिएट करेंगे। यहाँ पे ट्यूटोरियल 19 डॉट सॉरी 18 हो जाएगी, ओके 18 डॉट HTML, ओके। और इसके बाद यहाँ पे क्या कर देंगे, हम HTML का बेसिक कोड लिख देंगे। यहाँ पे लिख देंगे table, table tag, okay. File को सेव करते हैं और यहाँ पे जो है ओपन कर लेते हैं और 18 वाली फाइल जो है यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, ओके। तो ये हमारी हो गई टेबल फाइल। अब इस टेबल में हम देखेंगे कि टेबल को कैसे क्रिएट करना है। तो देखिए, टेबल को क्रिएट करने के लिए क्या ज़रूरत होता है, उसमें दो चीज़ें ज़रूरत होती है, एक तो कॉलम, दूसरा रो, ठीक है। रो और कॉलम से मिलकर टेबल बनती है, ठीक है। तो आप कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले टेबल को बनाने के लिए हम table tag का यूज करते हैं, टेबल का ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग, ठीक है। अब देखिए, अगर ऐसे ही बना देंगे, अगर रिफ्रेश कर देंगे, कुछ नहीं पता चलेगा, क्योंकि अभी तो इसमें डेटा है ही नहीं, ठीक है। तो अब देखिए, टेबल की जो पहली रो होती है ना, वो एज अ हेडिंग यूज होती है। नहीं देखा होगा सीरियल नंबर, नेम, ईमेल, कुछ इस तरीके से जो हेडिंग होती है, ठीक है। तो उस हेडिंग को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले टेबल रो बनाना है, ठीक है। तो टेबल रो बनाने के लिए tr tag का यूज करते हैं। टी आर मतलब टेबल रो, ठीक है। और इसके अंदर हम टेबल हेडिंग यूज करते हैं, टी एच टेबल हेडिंग, ठीक है। और यहाँ पे डाल देते हैं सीरियल नंबर, ठीक है। तो ये सीरियल नंबर हो गया। दूसरी हेडिंग बनाते हैं यहाँ पे नेम करके, ठीक है। कोई भी बना सकते हो, ठीक है, जो भी आपको रिक्वायरमेंट हो। अब इसके बाद यहाँ पे ईमेल कर देते हैं, ठीक है। तो ये तीन कॉलम हमने बना लिए। अब इनको चाहे हेडिंग बोल लो, ठीक है, या फिर डेटा बोल लो, या फिर कॉलम बोल लो, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं और ये देखो यहाँ पे क्या हुआ, सीरियल नंबर, नेम और ईमेल, ये हमारी टेबल की हेडिंग बन चुकी है, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, मुझे डेटा को फिल करना है। तो डेटा को फिल करने के लिए क्या करेंगे, उसमें भी हमें रो ऐड करनी है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करेंगे, टी आर मतलब टेबल रो बनाएंगे। अब एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना कि जितनी रो हम, जितने कॉलम्स जो हैं फर्स्ट रो में बना रहे हैं इस वाली रो में, ठीक है, उतने ही कॉलम सभी रो में होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि सीरियल नंबर तीन है, तीनों में होनी चाहिए। अगर तो एक दो कम कर दिए ना तो क्या होगा, आपका टेबल का आर्किटेक्चर जो है, स्ट्रक्चर जो है बिगड़ जाएगा, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, यहाँ पे हम टेबल डेटा डाल देते हैं। तो टेबल डेटा के लिए td tag का यूज करते हैं, td का ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग, और इसके अंदर हम टेबल डेटा डालते हैं। जिससे कि पहला कॉलम क्या था, पहला कॉलम था सीरियल नंबर, तो उसका हम वैल्यू यहाँ पे डालेंगे पहले वाले में, तो वन डाल दिया, ठीक है। फिर इसको कॉपी करेंगे। अब दूसरा क्या था, नेम, तो दूसरा इसमें डालेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे हम डाल देते हैं जैसे कि संतोष, ठीक है। अब तीसरा यहाँ पे कॉपी करेंगे और अब ये तीसरा क्या था, ईमेल, तो तीसरा कॉलम, तीसरा टेबल डेटा में यहाँ पे हम मेल डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कर देते हैं at the rate Gmail dot com, ठीक है। यहाँ पे इसको स्मॉल कर देते हैं, ओके। तो ये हमारा क्या हो गया, एक डेटा यहाँ पे फिल कर दिया। अभी क्या करेंगे, रिफ्रेश करेंगे यहाँ पे, तो ये देखो सीरियल नंबर, नेम और संतोष, ठीक है। अगर ये, अगर हम यहाँ पे इसको, इसका ऑर्डर जो चेंज कर देते हैं, जैसे जीमेल को हमने यहाँ पे बीच में कर दिया, ठीक है, तो देखो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। ये देखो, ये देखो नेम में यहाँ पे ईमेल आ चुकी है, लेकिन यहाँ पे आना चाहिए था, ठीक है। तो ऑर्डर हम नहीं चेंज कर सकते, इतना ध्यान रखना, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, इसको हम वहीं ले जाते हैं, ओके।
रिफ्रेश करेंगे तो ये हमारी टेबल हो गई, ठीक है। अभी क्या करेंगे, अब कुछ और डेटा यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, जैसे कि इसी को कॉपी कर लेते हैं और वन टू थ्री फोर, ठीक है, फाइल को सेव करके रिफ्रेश करेंगे, ये हमारा डेटा आ गया, राइट। अब देखिए गाइज, अभी क्या लग रहा होगा, अभी आपको लग रहा होगा टेबल तो है ही नहीं, ठीक है। तो अभी टेबल, प्रॉपर टेबल बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे जो टेबल का ओपनिंग टैग है इसमें एक एट्रीब्यूट यूज करेंगे बॉर्डर करके, ठीक है, बॉर्डर, और इसमें वैल्यू देते हैं वन। जब वन देंगे और रिफ्रेश करेंगे तो ये देखो गाइस, अब यहाँ पे इस पर बॉर्डर ऐड हो गया, अब ये टेबल लग रही है, ठीक है। अब देखिए अगर इसको जीरो कर देते हैं, ठीक है, तो ये बॉर्डर हट जाएगा, ठीक है, बाय डिफॉल्ट जीरो रहती है, ठीक है, तो अभी यहाँ पे वन कर देते हैं, राइट। अब क्या करेंगे, ये जो अब देखिए यहाँ पे जो अब टेबल है, ठीक है, इसमें सेल कौन सी है, सेल देखिए जिसमें डेटा है उसे हम सेल कहते हैं। ये सेल हो गई, एक ये सेल हो गई, ठीक है, ये सेल हो गई। तो अब इन सेल में देखिए अगर हमें स्पेस ऐड करना है, ठीक है, स्पेस देना है, पैडिंग ऐड करना है, तो हम उसके लिए यहाँ पे यूज करते हैं एक attribute cell padding, cell padding, ठीक है। और सेल पैडिंग में हम यहाँ पे दे देते हैं टेन पिक्सल, टेन पिक्सल यहाँ पे पैडिंग दे दी। फाइल को सेव करके रिफ्रेश करेंगे तो ये देखो गाइस, यहाँ पे सारी सेल्स में क्या हो गया, यहाँ पे पैडिंग ऐड हो चुकी है टेन पिक्सल की, ठीक है। अब देखिए इस टेबल में देखिए यहाँ पे जो बॉर्डर है ना, इसमें सेल के बीच में देखो यहाँ पे स्पेस आ रहा है कुछ, ठीक है। उस स्पेस को अगर रिमूव करना है, ठीक है, तो उसके लिए यहाँ पे एक एट्रीब्यूट यूज करेंगे हम सेल स्पेसिंग, ठीक है, सेल स्पेसिंग, और अब यहाँ पे कर देते हैं जीरो। सेल स्पेसिंग क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे। फाइल को सेव करेंगे, रिफ्रेश करेंगे तो ये देखो अब यहाँ पे सिंगल बॉर्डर रह चुका है, जो स्पेस था वहाँ से रिमूव हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे इसी ये टेबल लग रही है, ठीक है। अभी एक और यहाँ पे एट्रीब्यूट यूज करेंगे जो कि है विड्थ, ठीक है, विड्थ यहाँ पे देख लेते हैं और इसकी कर देते हैं एट्टी परसेंट, ठीक है, एट्टी परसेंट विड्थ कर दी, और हाइट भी यहाँ पे सेट कर सकते हो, तो यहाँ पे विड्थ एट्टी परसेंट कर दी और अब यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ये देखो गाइस यहाँ पे एट्टी परसेंट जो है हाइट यहाँ पे ले ली इस विड्थ की, ठीक है। तो ये हमारी हो गई टेबल। अब एक टैग यहाँ पे और हम देखते हैं, टेबल जो कैप्शन होता है। टेबल कैप्शन का मतलब ये हो गया कि जो टेबल होती है ना उसके ऊपर यहाँ पे बीच में देखा होगा कभी-कभी टेबल का नाम लिखा होता है, ठीक है। तो वो कैप्शन ऐड करने के लिए यहाँ पे caption tag का यूज करते हैं। तो यहाँ जस्ट ये जो फर्स्ट वाली रो है इसके ऊपर चलते हैं और यहाँ पे लिखते हैं कैप्शन, ठीक है, कैप्शन का ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग, और यहाँ पे लिख देते हैं स्टूडेंट, स्टूडेंट डेटा, ठीक है, स्टूडेंट डेटा हमने लिख दिया, राइट। फाइल को सेव करते हैं, यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ये देखो गाइस, अब यहाँ पे देखिए, ये देखो बीच में आ गया स्टूडेंट डेटा। यहाँ पे कोई भी नाम, टेबल नंबर डाल सकते हो, ठीक है, और भी कोई भी नाम डाल सकते हो, ठीक है। तो ये टेबल का जो है कैप्शन हो गया, इस तरीके से हम कैप्शन ऐड कर सकते हैं। तो ये थी हमने जो बेसिक टेबल अपने क्रिएट की, जिसमें हमने देखा table tag, caption tag, right, और इसमें table row T R, table heading T H और टी डी टेबल डेटा, ठीक है, और इसमें जो border, cell padding, cell spacing, width, right. तो I hope guys ये सारे टैग्स और ये टेबल्स जो है आपको समझ में आई होगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है गाइज, कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, आप जरूर कीजिएगा। Thank you so much for watching the video. See you next video guys, take care.